अमेरिका में पाये जाने वाले कुछ ऐसे अजीबो गरीब और भयानक राक्षस जिने आज भी मौजुद होने का दावा किये जाता है चुपा काबरा लैटिन अमेरिकन के अर्भन लेजन्ड या लोकताओं के अनुसार एक ऐसा क्रियेचर है जिसके बारे में कहा जाता है कि वो रात के अधेरे में चुक्के से पालतू जानवरों पर हमला परता था और उनको मौत के घाट उतार देता था लेकिन इसमें सबसे हैरानी की बात तो ये है कि इन जानवरों के सरीर पर किसी भी तरह का घाउ नहीं होता था सिर्फ तीन छोटा सा छेद होता था और सरीर में से सारा खून गायब होता था चुपा काबरा को पहली बार 1995 में प्योटरीकों में रिपोर्ट किया गया जहां इसने एक किसान के घर मौजूद आठ वेडबकरियों पर हमला करके उनका सारा खून चूस लिया था और इसी के बाद से इस क्रियचर का दहसत पूरे अमेरिका में फैल चुकी थी और ऐसी घटनाय कई बार होने लगी यहां तक कि अगर कोई इनसान भी इसके सामने आ जाता था तो उसका भी काम दमाम हो जाता था वहां के अस्थानिये लोग जिनोंने इसी देखने का दावा किया उनके मुताबिक यह कुत्ते की तरह दिखता है लेकिन यह दो पैरों पर खड़ा हो सकता है और इनके सरीर पर बाल नहीं होते इसकी दो बड़ी बड़ी आखें भी थी जो रात में चमकने लगती थी और इसके जबडे में कई नुकीले दात थे जिनकी मदद से यह अपने सिकार को दबोच लेता था और फिर अपने नुकीले दातों से बने गड़ों से अपने सिकार का सारा खुन पी जाता था